अकेले बंदे ने आपको मार मार के 225 रन चेस कर गया ऐस्ट्रेलिया 225 रन BC साइड खेल रही है DE साइड बोलो 225 रन मैं तो हैरान वह तक यार इसने मारा कैसे है आप ये देखो अब लास्ट ओर में 21 रन नहीं डिफेंड हो रहे हैं आज ऑस्ट्रेलिया की चलो B साइड C साइड कोई भी साइड आज उनकी A साइड का एक प्लेयर आपको हरा गया अगर आप इस तरीके से देखो इस चीज को कि ग्लेन मैक्सवेल उनका में प्लेयर है जिसने T20 वर्ल्ट कप खेलना है इस तरीके से आप देखो ट्रैविस एड ने उपर से रन बनाए उसने खेलना है ग्लेन मैक्सवेल को T20 वर्ल्ट कप खेलना है उसने रन बनाए आपके सामने नहीं या मैं एक बार बोलता हूँ आपको एक बात यह सच है जिस दिर इसका दिन होना कोई जीत नहीं सकता वैसा तो क्योंकि मैक्सवेल प्लेयर ही ऐसा है कि मार मार के आपके धागे खोल देगा लेकिन जब आपको एक पॉइंट पे एक बार अकर वो दिखाएगा ना कि फॉल आ विकेट्स मैं देखू ज़रा पांच विकेट्ट गिर चुकी है इंपॉसिबल सीन हो चुका है लास ओर में 21 रन चाहिए उस नगे इसने लास वालवर भांडरी ही मारी यह लास ओर में कितने रन आये बाई 24 रन आगहे उससे पहले वाले अक्षार पजिल के ओर भी एख से उपर मारते ने मारते रहे वो वेड़न ने बार दिया आपको पेल दिया वहाँ पे मैक्स्वेल ने तो आपकी धजी अड़ा के रख दी जो आप खुश हो रहे थे का आप बलैटरल में कर देते हो वो कर देते हो और पता नहीं भाई मेरा इशान किशन वो क्या कर रहा था वाप रुतुराज गाइकवार्ड ये मैच्च आपको जिता के दे चुका था स्टॉइनिस की स्लो इनिंग्स आपको ये मैच्च जिता चुकी थी उसने 21 बालों पे 17 उन मारे थे बाकी आपका कोई बैटर नहीं जादा लेकिन रुतुराज गाइकवार्ड जो 200 की स्ट्राइक रेट से जादा से 100 बरा दिया था 223 चेज नहीं होता यार 225 मार के चले गए वो एक सो चार नौट आउट 48 बॉल्स पे आठ चौके आठ चखके 216 की स्ट्राइक आपकी तो करियस ने छितरॉल और अब वो देखो उस वैसे भी उसको क्या फरक पड़ रहा था या उसने जाना आया बो गया उसका यह सीरिस हम भी हम भी तो क्या ही कर लेंगे उखाड लेंगे सीरिस जीत के वैसे तो लेकिन चलो हारा तो मत कम से कम तो बात अभी भी देखो आप जीट जाओगे सीरिस टूबन से अप हो लेकिन आज आपके पास गोल्डन आपचुनिटी थी कि 3-0 से खटम करो अब वो तो सीरिस से भी जा रहा है वो तो वर्ल्ड कुप भी जी चुका है मैक्सवेल वो आया हसी खुशी हसरा था तुम पे उसने मार मार के मार मार के धागे खोल दिये उसने क्य तुमसे डिफेंड नी हो रहे है 21 रन कोई गले महले का मैच हो तो अलग बात है इसमें भी देखिए फुल टॉस नो बॉली थी उन्हों अमपार ने को नहीं तो उसने लास्ट की पांचवी बॉल पर चौका मारा नो बॉल थी तुम्हारी दिखाई के भाईया यह तुम्हारा स्टेटस है शीशे में देख लो जो खुश हो रहे थे मैं जा रहा हूं होलिडे मनाने मैं मिलूंगो आप टी टुटी वर्ल कप में तुमसे याद रखना जो सौ मारा और इसने टाटा बाड़ा पे कर दी अब यह सीरी से हो गया बाहर यार देखो यह बात नहीं है कि हम ऐसे ही लेकिन दो सो पच्चिस रन खा लेना टी टुटी में डिफेंड करते हुए जब पांच विकिट तुमने आउट कर ली सारे प्लेयर आउट हो गए डेविड आउट हो गया ट्राइवेस हेड का विकिट तुमने मिल गया सारे बंदे तुमने आउट कर लिए यंगसर्स ने बैटिंग तो बहुत अच्छी करी है लेकिन ऐसी पिछिस पर तुम खेल रहे हो जिस पर तुम्हें भी बाहर पढ़ रही है तुम्हारे बोलर्स तो बोलर्स आपकी तैयारी कि तरीके से कर रहे हैं प्रसिद कृष्ण भी कितने सीजन खेल चुका पाड़े जी आपका अगला बिग तिंग प्रसिद कृष्ण अर्षदीप सिंग वर्ल्ड कप खेल चुका है अर्षदीप की वो बॉलिंग कहा गई भाई डेथ ओवर्स की यार मज़े यॉर्कर क्यों नहीं दिख रही है अर्षदीप सत्तर रन पर ओवर से खाओगी तुम जिसमें मेरे क्याल से एक ओवर जो तीसरा ओवर करा हो सात रन है पर ओवर बीस रन पर ओवर अल्मॉस खा र इत्रिश्दीप की समझनी आई है कि ये बन्दा बॉलिंग क्या कर रहा है वही ये लास्ट ऑवर में बाइस स्कूर कम होता है यार आपको लास्ट ऑवर मिला हुए है बाइस स्कूर बाकी है और आपने वह खा ली है एक भी कोई बाल जगा पे नहीं मारा एक बाल भी लास् यह बन्दा देथ आवर का स्पेशलिस्ट है जिसका जी बाल कर रहा था एक भी यार कर नहीं एक भी यार कर नहीं फुल टास बालों पे फुल टास बाल जब आप मैक्सवल को देंगे तो लास्ट आवर में आपको नहीं छोड़ेगा वह आपको ऐसे ही ज़ा छोड़ेशलिस्ट चोड़ेशलिस्ट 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 चोड़ेशल दो आवर में 42 स्कोर ऐसा लग रहा था कि यार क्या होगा ज़्याद से ज़्याद ज़्याद चार पांच छके लगेगी दो आवर्स में लकिन नहीं भाईया उन्हें छुटी कर दिया है उन्हें मार मार के छुटी कर दिया है दो आवर्स में 42 स्कोर अक्षर पटेल क्या वालि पे साज में नो भी करवा दी, साज में फ्रीट भी दे दी, फ्रीट में छका भी लग गया, और काम वहाँ से ही तमाम हो गया, और ये परसीद कृष्णा, यार क्या बॉलिंग कर रहा है, ये मुझे समझने आ रही है, पूरे, ये साज के मैच में नहीं, पिछले दो मैच में इंडिया जीता है, बेशक, लेकिर इसने ऐसे दुलाई खाई है, और आज फिर से परसीद कृष्णा ने बेलकुल वही जो काम छिक्के रखा भाई साब, और वैसी दुलाई खाई है, और आप देखें, जो इसने जा तीसरा आवर किया, तीसरा आवर में मेरे याल में 6-7 स स्कॉर का लिए, और आप देखें, इसने चार आवर में 68 स्कॉर इसने दिया हुए है, 68 स्कॉर चार आवर में, और यह सीरिस तो ठीक है, बच गई है, अभी जो नेक्स्ट मैच्च में इंडिया एकर मैच जीत जाएगा, सीरिस इंडिया जीत चाएगा, लेकिन यार यह बड़ा पॉइंट कप्तान का, अरजदीब सिंग हमेशा से 68 और 20 ओवर करता है, तो अरजदीब सिंग के आखरी ओवर क्यों नहीं रखे, प्रसित करिशना की हिस्ट्री देथ ओवर्स को लेकर अच्छी नहीं है, गो कि उसने सेकिंड लास्ट ओवर, 18 ओवर जो कराया, वो बड़ा जबरदस कराया, लेकिन जैसे ही अक्षर पटेल पर इतने सारे रंज हुए, 23 रंज आए उस ओवर में, और इशान किशन ने जिस तरह आखरी बॉंडरी छोड़ी तो टेक्निकली और टेक्टिकली तो वो बॉंडरी मरवा गई आपको, लेकिन प्रसित के शकल पर ह अचानक सारी बॉले पीछे करना चुरू करती, तो बहुत दो ही तरह के लोग होते हैं इस तरह, एक जो बहुत डरते हैं अंडर प्रेशर, तो बहुत डर के मामले में तो आप पीछे रह जाओगे, क्योंकि देखो, अब वो आपके साथ हमदर्दी का मामला अवाम कर सकती ह पर अगर डरते हो आप क्रिकेट में, तो आप नीचे रह जाओगे, दोस्तो अस्टेलिया की जीत में टीम इंडिया की खराब फिल्डिंग का भी काफी रोल रहा है, अठारवे ओबर में प्रसिद्ध क्रिशना की गेंद पर सूर कुमार ने मैथ्यू बेट का कैज छोड़ दिया था, तब वह साथ गेंद में पांच रन बनाकर क्रीच पर थे और इसके बाद 16 गेंद में नाबाद 28 रन की पारी खेल डाली, वहीं इसान किसन की भी खराब बिकेट कीपिंग ने भी भारत को मैच हराया, उनिस्वे ओबर में अच्छर पटेल गेंद बाजी कर रहे इनकी चोथी गेंद पर इसान किसन ने मैथ्यू बेड को स्टंपिंग करने की अपील की, तिसरे अमपायर ने जब रीपले देखा तो इसान ने बिकेट के बगल में गलप्स लाकर बाल कलेक्ट किया था, बेड तो आउट नहीं हुए लेकिन वह लीगल डिलिविली नो बा पे के लिए चली गई, इन रनों ने भारत की पहुंच से मैज को दूर कर दिया, आखरी ओबर में भारती टीम को 21 बचाने थे, प्रसिद्धिक रिष्णा गेंद बाधि कर रहे थे, आखरी गेंद पर आस्टेलिया को दो रन की जरूरत थी और मैक्सिमेल ने चौका लगा क कर अपली टीम को जीत दिलाई,